कहिए कैसे हैं आप? एक अच्छी बहू कैसे बने, एक अच्छी daughter in law कैसे बने। देखिए, जब बेटी का जन्म होता है ना तो उसके पेरेंट्स अलग अलग सपने बुनने लगते हैं। सपने क्या कि एक सुंदर सा राजकुमार आएगा घोड़े पे बैठ के और इसको डोली में बिठा के ले जाएगा और अपनी बिटिया के सुनहरे भविष्य की कामनाएं करने लगते हैं। वहीं जो बेटी होती है वो भी बहुत सारे हज़ारों सपने सजाकर अपने नए घर में जाती है, अपने पति के घर में जाती है और वहाँ उसकी यही कोशिश रहती है कि सबको खुश रखे, वहाँ खुश रहे भी और सबको खुश रखे। देखिए, कुछ बातें तो ऐसी हैं जिनका उसको पता होता है कि इन बातों का ख्याल रखना है, जैसे कि सबको प्यार देना है, प्यार से रहना है, आदर मान देना है, सबका कहना मानना है। ये चीज़ें तो ऐसी हैं जो कि बहुत ज़रूरी है और ये सबको पता होती हैं। पर इसके अलावा कुछ और बातें भी ऐसी हैं जिनका उसको ख्याल रखना चाहिए। एक अच्छी बहू अगर उसको बनना है तो कुछ बातें ऐसी हैं जिनका ख्याल रखना चाहिए। अब वो बातें क्या हैं, तो मेरे हिसाब से जो बहुत ज़्यादा ज़रूरी है नौ बातें, वो मैं आपको एक एक करके बताती हूँ। तो सबसे पहले है और मुझे लगता है कि सबसे ज़्यादा ज़रूरी कि अपनी सोच को पॉजिटिव रखें। सोच का पॉजिटिव होना बहुत ज़रूरी है। नेगेटिव सोच के जाएंगे ना कि ससुराल वाले ऐसे होते हैं, सास ऐसी होती है, ससुर ऐसे होते हैं, नन जेठानी जेठ सब ऐसे होते हैं, तो उनको वैसे ही मिलेंगे। अगर पॉजिटिव सोच लेके जाएंगे कि सब अच्छे होते हैं और मैंने भी अच्छे बन के रहना है, तो अलग ही माहौल होगा। अपनी जो मानसिकता है ना वो ये रखनी चाहिए कि ये मेरा परिवार है, ये बजाय ये सोचने की कि ये तो मेरे पति का परिवार है, ये मेरा परिवार है। तो सबसे पहले तो पॉजिटिव रह के और ये सोच रखे कि ये मेरा परिवार है। फिर दूसरी बात कि समझें, शादी होने के बाद जब नए घर में जाते हैं तो थोड़ा सा समय लगता है एक दूसरे को जानने में, समझने में, चाहे वो हस्बैंड हो चाहे हस्बैंड की फैमिली हो, कोई भी हो, समझने में टाइम लगता है। हम एकदम से अपनी राय बना लेते हैं, अरे वो नंद वो तो ऐसी है, वो तो उसने तो ऐसे कहा। एक बार समझिए, एकदम से अपनी राय बना लेना कि ये ऐसा ये वैसी ये मतलब हम एक दिन में या दो दिन में ही अपनी राय बना लेते हैं। तो थोड़ा सा संयम रखिए, पेशेंस रखिए और एक बार समझिए। कई बार तो एक साल भी लग जाता है, कई बार डेढ़ साल भी लग जाता है, कई बार उससे ज़्यादा समय भी लग जाता है एक दूसरे को समझने में, जानने में। तो इतनी जल्दबाजी नहीं कीजिए। देखिए, एक लड़की जिस घर में शादी होके जाती है तो उसके लिए तो नया है ही, यकीनन उसके लिए सब कुछ नया है, पर जिस फैमिली में जा रही है उनके लिए भी तो नया है, उनके लिए भी तो एक मेंबर ऐड हुआ है, उनको भी तो थोड़ा समय दीजिए ना।
तो ये चीज़ बहुत ज़रूरी है कि समझने में थोड़ा सा समय लें, एकदम से किसी काम में जल्दबाजी नहीं करें। फिर इसमें तीसरी बात आती है कि सीखने का प्रयास करें। देखिए, घर में रहन सहन, तौर तरीके, रीति रिवाज, खान पान सब अलग होता है। अपने घर के हिसाब से उसको इस घर में थोड़ा सा अलग मिलेगा, तो वो सीखने का प्रयास करना चाहिए। सीखने के प्रयास से ये फ़ायदा होता है कि जो घर है, जिस घर में वो गई है, उनको लगेगा कि ये जो हमारी बहू है ये यहाँ के तौर तरीके, रहन सहन सीख रही है, यानी इस घर में वो रम रही है, यानी इस घर में वो घुल मिल रही है, जो कि बहुत ज़रूरी है। चौथा पॉइंट इसमें आता है कि कंपेयर ना करें। ये जो तुलना होती है ना, जैसे कि ये ये हमारे घर में तो नहीं होता था, ये तो इसी घर में सुना है मैंने, मैंने तो कभी नहीं देखा, इस तरह से कंपैरिजन नहीं करें। देखिए, हर एक घर का अपना अलग माहौल होता है, अपने अलग रीति रिवाज, अपनी सोच होती है, अपने हिसाब से घर चलाते हैं। तो आपको कोशिश ये करनी चाहिए कि वहाँ के समझें, ना कि कंपैरिजन करना शुरू कर दें कि नहीं मेरे घर में तो नहीं होता था, मैं तो यहाँ नहीं करूँगी। तो उससे क्या होता है कि दूरियाँ बढ़ती हैं, डिफरेंसेस हो जाते हैं। तो इस तरह से नहीं करना चाहिए। फिर इसी के साथ साथ अगला पॉइंट आता है, वो ये कि घर की बात घर में ही रहनी चाहिए। ये है पांचवा पॉइंट और ये है बहुत ज़रूरी कि घर की बात घर में ही रहनी चाहिए। हम क्या होता है कि कोई छोटी मोटी बात हो गई, छोटी मोटी कहा सुनी हो गई, तो हम बाहर शेयर करने लगते हैं, किसी तीसरे को बताने लगते हैं, जबकि कोशिश ये करनी चाहिए कि जिससे भी बात हुई है, मान लीजिए एक बहू की सास से कुछ कहा सुनी हो गई, तो वो बाहर जाके अड़ोस पड़ोस में या फ़ोन करके अपने घर परिवार को बता रही है, तो ये चीज़ नहीं करनी चाहिए। अगर सास से कोई बात हुई है तो उनके पास बैठ के कि मुझे ऐसा लगा, ऐसी बात हुई है, आप बताइए कि क्या करूं मैं, मतलब उन्हीं से सलाह लीजिए कि आप बताइए कि मैं क्या करूं। पर इस तरह से घर के बाहर उन झगड़ों को ले जाकर लोग मज़े लेते हैं। आप इस बात का ध्यान रखिएगा कि लोग पूरा एंजॉय करते हैं और बहुत बढ़ा चढ़ा के बात कहते हैं। जब वो बात उस व्यक्ति तक पहुंचेगी तो वो बहुत बहुत अलग तरीके से पहुंचेगी। ये तो होता ही है, ये तो आपने भी अपनी लाइफ में देखा ही होगा, मतलब जैसे और घर परिवार में इस तरह की चीज़ें होती हैं। इसलिए ये चीज़ें ना हो तो आमने सामने बैठ के बेस्ट इसकी चीज़ यही है कि किसी से भी आपकी कोई अनबन हो गई, कोई खटपट हो गई, तो उसी से ही बात करनी है जिससे हुई है। फिर इसमें सिक्स्थ पॉइंट आता है कि एडवाइस लें, मतलब सलाह लें। आप जिस घर में रह रहे हैं उस घर को प्राथमिकता दे के उनसे सलाह लें। आप जिस घर में रह रहे हैं उस घर में तो पूछ नहीं रहे, अपने पेरेंट्स को, अपने ब्रदर सिस्टर को फ़ोन करके पूछ रहे हैं, कोई एडवाइस लेनी है, कुछ जानकारी लेनी है तो उनसे बात कर रहे हैं। तो ये बुरा लगेगा कि जिस घर में आप शादी होके आए हैं उनको प्राथमिकता देनी है। और आपको कोई चीज़ पता भी है, आपने ये सोच ही रखा है कि इस तरह से करनी है, तो भी पूछ लीजिए कि मेरा ऐसा मन कर रहा है, मैं ये कर रही हूँ, क्या ये ठीक है। उससे क्या होता है कि जो बड़े लोग हैं उससे ना उनकी एक ईगो सेटिस्फाई होती है कि देखो बहू ने पूछा।
और उनमें ना एक अलग ही तरह का कॉन्फिडेंस आता है। सलाह लेने में, बात करने में हर्ज क्या है, अपनापन दिखाने में हर्ज क्या है, उनको खुश करने में। देखिए ये छोटी-छोटी बातें ही होती हैं उनको खुश करने के लिए, तो इसमें बुराई क्या है। हम आज ये ऑब्जेक्ट लेके चले हैं कि एक बहू कैसे रहे, मतलब किस तरह से रहे कि परिवार वाले खुश रहें। तो ये छोटी-मोटी बातें जैसे एडवाइस लेना, सलाह लेना कि आप बताइए कैसे करूं, तो जैसे घर में गेस्ट आ रहे हैं तो जो आज मम्मी बताएंगे वही सब्जियां बनेंगी, वही खाना बनेगा, इस तरह से उनको इम्पोर्टेंस देना, उनकी बात मानना। अच्छा आप बताओ कि मैं आज कौन सी साड़ी पहनूं, अपनी मदर इन लॉ से पूछ रहे हैं तो बताइए कितना अच्छा लगेगा उनको। बातें कोई बहुत बड़ी चौड़ी नहीं है, बहुत छोटी-छोटी सी बातें, इनका ख्याल रखेंगे तो हमारा मतलब खुशहाली सी हो जाएगी परिवार में। जो हमेशा एक तनाव की सी रेखा खींची रहती है ना, एक टेंशन सी रहती है, एक स्ट्रेस रहता है कि सास बहू ससुर जेठानी नंद, ये सब चीज़ें ना कम हो सकती हैं, हमारी थोड़ी सी समझदारी से कम हो सकती है। एक चीज़ इसमें और भी बहुत ज़्यादा ज़रूरी है जो मैं बहुत ज़्यादा महसूस करती हूँ कि अपने नज़रिए से नहीं दूसरे के नज़रिए से देखें। यानी किसी से, अ, कोई बात हो गई, जैसे मैं पहले ही बात कर रही थी, कोई खटपट हो गई, कोई ऐसी कहा सुनी हो गई, जैसे कि मान लीजिए जेठानी से हो गई या नंद से हो गई, तो वो ऐसी सोच क्यों रखती है, उसने ऐसा क्यों कहा या उसने ऐसा क्यों सोचा, उसके पॉइंट ऑफ व्यू से सोचिए कि उसने ऐसा क्यों कहा। बहुत बार ऐसा होता है कि परिवार में कुछ कहा सुनी हो गई, कुछ मिसअंडरस्टैंडिंग हो गई, तो इस बात को बजाय टूल देने के, बजाय अपने नज़रिए से देखने के, उसने ऐसे कहा उसने ऐसे कहा, आप जिसने बोला उसके नज़रिए से देखिए, उसके पॉइंट ऑफ व्यू से देखिए कि उसने ऐसा क्यों कहा। जिस दिन आपने उसके नज़रिए से देखना समझना शुरू कर दिया ना, उस दिन से झगड़े कम होने शुरू हो जाएंगे। फिर इसमें आठवां पॉइंट आता है कि माँ और बेटे के रिश्ते को एनकरेज कीजिए। देखिए ये चीज़ बहुत और बहुत ज़्यादा इम्पॉर्टेंट है। वैसे तो जितने पॉइंट्स अभी तक सात पॉइंट्स बोले सभी बहुत इंपॉर्टेंट है, और उससे पहले जो आदर मान देना, प्यार करना, कहना मानना, ये तो है ही है इम्पॉर्टेंट, पर ये जो पॉइंट है ना, इस पॉइंट पे तो बहुत ज़्यादा स्ट्रेस भी हो जाता है, टेंशन हो जाती है। क्या देखिए माँ और बेटे का रिश्ता कैसा होता है, आप मुझे बताइए, कितना खूबसूरत, कितना प्यारा होता है। और माँ अपने बच्चे की केयर करती है और बच्चा अपनी मदर की। तो क्या शादी होने के बाद एक बेटा अपनी मदर का ख्याल रखना छोड़ दे, अपनी मदर का हालचाल पूछना छोड़ दे, ऐसे क्या अच्छा लगता है? क्या ये संभव है? क्या अगर एक बेटे ने ये तारीफ़ कर दी कि मेरी मम्मी कढ़ी बहुत अच्छी बनाती है और अपनी वाइफ को ये बोल रहा है कि तुम भी ऐसी सीख लो, तो क्या वो गलत बोल रहा है?
इस तरह से क्या उसने गलती कर दी? बचपन से मम्मी के साथ, मम्मी की छत्र छाया में तो वो पला बड़ा है, मम्मी के हाथ का तो बचपन से खाना खा रहा है, तो एक टेस्ट डेवलप हो गया ना। अगर उसने ये बोल दिया कि मदर मेरी बहुत अच्छी कढ़ी बनाती है, उनसे सीख लो, मदर मेरी करेले बहुत अच्छे बनाती है, उनसे ज़रूर सीखना, तो क्या उसने गलत कह दिया? एक हस्बैंड ऑफिस से आने के बाद 10-15 मिनट अपने पेरेंट्स के रूम में बैठता है, उनसे बात करता है, उनका हालचाल पूछता है, तो आपको टेंशन हो जाती है। ऐसा होना चाहिए क्या? बल्कि आपको तो खुश होना चाहिए कि आपके पति इतने केयरिंग हैं, अपने पेरेंट्स को लेके इतना ख्याल रख रहे हैं। ये चीज़ तो एक रोल मॉडल बनाएगी बच्चों की नज़रों में। जो बच्चे छोटे हैं वो देख रहे हैं कि हमारे पेरेंट्स अपने पेरेंट्स का कितना ख्याल रखते हैं, तो जब वो बड़े होंगे तो वो भी ऐसे ही करेंगे। और जहां आपने मुंह बना लिया कि अरे अपनी मदर की तो बड़ी ख्याल रखते हो तुम, मेरी तो नहीं रखते, तो ये चीज़ कहाँ से आ गई? इससे तो हम बच्चों के ऊपर भी नेगेटिव असर डाल रहे हैं। इस चीज़ को तो ना आपको एनकरेज करना चाहिए कि हाँ, जैसे मान लीजिए आप दूसरे शहर में भी रहते हैं, आप 3-4 दिन हो गए मदर को फ़ोन नहीं किया, पेरेंट्स को फ़ोन नहीं किया, तो अगर एक अच्छी बहू ये बोलेगी कि आप फ़ोन कीजिए ना, 2-3 दिन हो गए आपने बात ही नहीं की मम्मी जी से, तो कितना अच्छा लगेगा। अच्छा, मदर को भी ये लगेगा कि देखो शादी के बाद तो और अच्छा हो गया मेरा बेटा। तो हमें रिश्तों में मजबूती लानी है, रिश्ते तोड़ने नहीं है। ये नहीं कहना कि शादी होते ही तो लड़का पराया हो गया, अब ना बहू चिंता करती है ना बेटा चिंता करता है, इस तरह की बात नहीं आनी चाहिए बड़ों के मन में। ये आनी चाहिए कि शादी के बाद तो और अच्छा हो गया, देखो कितना ख्याल रख रहा है, समय समय पर मेरे लिए गिफ्ट भी ला रहा है, उपहार भी ला रहा है। तो ये चीज़ें देखिए बहुत छोटी, इसमें एक्स्ट्रा क्या किया आपने? तो ज़रूरत है इस बात की, बहुत ज़रूरत है कि जो रिश्ता है ना मम्मी बेटे का, उसको बने रहने दीजिए, वो बहुत ज़रूरी है, बहुत ज़रूरी है। फिर इसमें नाइन्थ पॉइंट आता है कि दिल मिल कर रहे। अब दिल मिल के ये क्या बात हुई, किससे दिल मिला के रहे, क्या करें? तो देखिए मैं बताती हूँ कि इंग्लिश में बहू को क्या बोलते हैं, daughter in law, ठीक है। तो अगर हम उसकी शॉर्ट फॉर्म लेती हैं daughter in law, तो क्या बनेगा, डी आई एल, तो दिल बन गया ना ये, daughter in law यानी डी आई एल. ऐसे ही जो सास होती हैं उनको क्या बोलते हैं हम इंग्लिश में, मदर इन लॉ। तो इसका अगर हम शॉर्ट लें एम आई एल, तो एक तो डी आई एल हो गया यानी daughter in law, और ये हो गया mother in law M I L. तो वही मैं कह रही हूँ कि दिल मिल के रहे।
देखिए, इंग्लिश ने तो इनको मिला दिया, <laughs> सास बहू को मिला दिया, दिल मिला दिया, बल्कि सीधा ही सीधा दिल मिला दिया। तो मिल के रहना चाहिए, बहुत ज़रूरी है। एक खुशहाल परिवार का राज ही ये है कि सास बहू मिल के रहते हैं और बहुत अच्छा लगता है। देखिए, अगर आप पास रह रहे हो, अगर आप दूर रह रहे हो तो भी आप अपनेपन का एहसास जता सकते हैं, और पास रह रहे हैं तो उनकी हर एक बात मान के, मतलब उनकी तरह से ढल के, उनकी, उनके रीति रिवाज अपना के हम एक साथ खुशी-खुशी रह सकते हैं। देखिए, बहुत बार होता है, बहुत लेडीज़ ये सोचती हैं कि हम क्यों झुकें। ये जो सरल रहना, हमारा शांत रहना, एक बहू अगर शांत रहेगी, वो सरल रहेगी, तो ये उसकी कमज़ोरी नहीं है। ये ये मत समझिए कि वो चुप है या सास बोल रही है तो ये चुप है बहू तो ये कमज़ोर हो गई, ये कमज़ोरी नहीं है, ये संस्कार है। ये वही संस्कार है जो बचपन से उसके माता-पिता, उस लड़की के माता-पिता देखते आ रहे हैं। ये वही संस्कार है जब लड़की का जन्म होता है और उसके पेरेंट्स सपने बुनने शुरू कर देते हैं। वही जो मैंने स्टार्टिंग में बताया कि एक सुंदर सा राजकुमार आएगा, मेरी बेटी को ले जाएगा डोली में बिठा के, ये वाले जो वो बचपन से ही सपने देख रहे हैं ना कि मेरी बेटी दूसरे घर जाएगी, वो प्यार जो उसको देते हैं, वो जो सीख देते हैं, वो जो शिक्षा देते हैं, ये वो है कि आप बिल्कुल सरल हैं, आप शांत हैं, आप में बहुत पेशेंस है, ये चीज़ वो है। ज़रूरत है इस बात की। और जहाँ तक बात है कि लड़ाई झगड़े होते हैं सास बहू में, बिल्कुल होते हैं, और किस वजह से होते हैं इस बारे में मैं अगली वीडियो में बताऊंगी और ज़रूर बताऊंगी। पर फिलहाल आप मुझे ये बताइए कि अच्छी बहू में ये जो मैंने आपको नौ क्वालिटीज़ बताई, नौ ज़रूरी बातें बताई, ये मेरे हिसाब से आप बताइए कि इनके अलावा और क्या-क्या बातें उसको आनी चाहिए, उसको सीखनी चाहिए जब वो नए घर में जा रही है। देखिए, आप भी एक्सपीरियंस्ड हैं, अगर आप भी कुछ बता सकते हैं, कोई राय दे सकते हैं तो ज़रूर दीजिए। किसी के अच्छे भविष्य का सवाल है, ये चीज़ बहुत ज़रूरी है। मिलजुल के रहना, प्यार से रहना बहुत ज़रूरी है। तो आपके कमेंट्स का मुझे इंतज़ार रहेगा। तो कल फिर मिलूंगी, तब तक स्माइल भी रखिए और पॉजिटिव रहिए और पॉजिटिव सोचिए। और हाँ, अगर आपने मेरा ये यूट्यूब वाला चैनल सब्सक्राइब कर लिया तो आपका बहुत बहुत और बहुत सारा धन्यवाद। नहीं किया तो प्लीज़ कर लीजिएगा, और सब्सक्राइब करने के साथ साथ ना इसमें जो एक बेल का बटन है ये भी दबा दीजिएगा, ताकि जब भी जैसे ही मैं कोई वीडियो अपलोड करती हूँ आपके पास नोटिफिकेशन या मैसेज आ जाए। और अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा ना तो प्लीज़ आप इसको शेयर भी कर लीजिएगा। ठीक, बाय।